Akhada में आपका एक बार फिर से स्वागत है और इस वक्त की सबसे बड़ी खबर चीन की काली करतूत से जुड़ी है। दुनिया भर में कोरोना फैलाने की बदनामी झेल रहे चीन ने अब भारत की वैक्सीन का फॉर्मूला चुराने की कोशिश की है। एक समाचार एजेंसी के मुताबिक चीन के हैकरों ने भारत में वैक्सीन बनाने वाली कंपनियों सीरम इंस्टीट्यूट और भारत बायोटेक पर साइबर अटैक किया था। खबर है कि चीन हैकिंग, चीनी हैकिंग ग्रुप APT ten APT ten इसे स्टोन पैंडा के नाम से भी जाना जाता है। इसने भारत बायोटेक और सीरम इंस्टीट्यूट के आईटी इंफ्रास्ट्रक्चर में खामियों का फायदा उठाकर सेंग लगाई थी। साइफर्मा नाम की एक कंपनी के चीफ एग्जीक्यूटिव कुमार रितेश के मुताबिक hacking group APT ten Serum Institute का डेटा हैक करने की कोशिश कर रहा था। कुमार रितेश जो है ब्रिटिश खुफिया एजेंसी MI6 में साइबर सेल से जुड़े बड़े अधिकारी भी रह चुके हैं। उनके मुताबिक चीनी हैकरों का मकसद फॉर्मूला चुराकर भारतीय कंपनियों पर बढ़त हासिल करना था। हैकरों को सीरम इंस्टीट्यूट के कई साइबर जो सर्वर्स हैं वो कमजोर मिले, लेकिन भारतीय कंपनियों ने पहले ही अपनी रिसर्च में सफलता हासिल कर ली, जिससे भारत के मुकाबले चीन बुरी तरह से पिछड़ गया। अब वहीं चीनी हैकरों ने लाख कोशिश कर ली कि लेकिन वो सीरम इंस्टीट्यूट और भारत बायोटेक का फॉर्मूला नहीं चुरा पाए और वैक्सीन बनाने के मामले में उनको भारतीय वैज्ञानिकों के सामने मुंह की खानी पड़ी। न्यूज रूम से हमारे साथ अमिताभ सिन्हा जुड़ रहे हैं। अमिताभ, बहुत बड़ी खबर है ये कि ये चीनी अपनी हरकतों से इतनी जल्दी बाज नहीं आने वाले। गलवन में भी मुक्के खाए, एलएसी में पछाड़ के पछाड़े गए। अब यहां उन्होंने क्या किया कि अटैक का जो जरिया है, तरीका है, वो बदल दिया। ग्राउंड से डेटा और नेट सर्वर पे चले गए और हमारे वैक्सीन को चुराने की कोशिश की।
आनंद, ये बड़ा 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 दुखद है कि चीन एक पड़ोसी देश होने के नाते गलवान में झटका खाने के बाद इस तरह की हरकत पर उतर आया, क्योंकि पहले उन पर पूरी दुनिया में बदनाम हुआ वो कोरोना फैलाने के लिए। अब कोरोना वैक्सीन जब भारत इतनी जल्दी बनाकर तैयार कर रहा था, उस समय वो ऐसे ऐसे ऐसी नापाक हरकतें करने करने की कोशिश कर रहा था। लेकिन हम हैट्स ऑफ टू धन्यवाद देना चाहिए हमारे वैज्ञानिकों का, इन दोनों इंस्टीट्यूट्स का, कि इनके वैज्ञानिकों ने डेटा ब्रीच चाहे डेटा लीकेज की किसी भी संभावना को रोक दिया और समय रहते ही पूरे की पूरी दवा तैयार हो गई। तो एक तरह से कहा जाए कि चीनी जो साइबर अटैक था, गलवान में जो उनका घुसपैठ की कोशिश थी वो भी फेल हो गई, और इस बार साइबर अटैक करके हमारे दवा का फॉर्मूला चुराने की कोशिश थी वो भी फेल हो गई। साथ ही साथ हमारे पावर ग्रिड में जो आपको याद होगा आनंद से तीन महीने पहले उसमें भी सेंध लगाने की कोशिश की थी, वो भी फेल हो गई।
जी,
यानी अब चीन को समझ में आ रहा होगा कि ये बासठ नहीं है, अब 2021 आ चुका है, पचहत्तर साल भारत बना भी रहा है अभी।
लेकिन हमें भी सतर्क रहने की जरूरत है अमिताभ कि ये जो है युद्ध का जो तरीका है और कहां पर यह युद्ध लड़ा जाएगा, वो जो स्पेस है वो अब ग्राउंड युद्ध जो है उससे निकल के साइबर स्पेस में डेटा की लड़ाई हो चुकी है। और ये हैकिंग के जो अटैक्स हैं ये अब इतनी जल्दी रुकने नहीं वाले हैं, क्योंकि ये चीनी ये भी देखना चाहते हैं कि भारत वैक्सीन मैत्री के जरिए किस किस को वैक्सीन दे रहा है, कैसे दे रहा है वैक्सीन, और इसके जो टर्म्स है, कॉम्पिटिटिव टर्म्स है, इसको भी चुराने की कोशिश करेगा। तो ये सारे अटैक्स हैं, ये अब रुकने नहीं वाले हैं।
कुछ नहीं रुकेगा, लेकिन भारत भी अब नहीं रुकेगा, न थमेगा आनंद, ये भी देखना चाहिए, क्योंकि एक के बाद रिपीटेड अटेम्प्ट जिसे कहते हैं, बार बार कोशिश कर रहा है चीन किसी ना किसी तरह से घुसपैठ करने की, चाहे हमारे सिक्योरिटी सिस्टम का मामला हो, चाहे पावर का मामला हो, अब latest दवा का मामला हो, कहीं भी वो सफल नहीं हो पा रहा है।
हम्म जी।
आनंद, ये सबसे बड़े राहत की बात है और खुशी की बात भी है, हमारे वैज्ञानिकों का पीठ थपथपाने की भी बात है, और हमारे देश के साइबर एक्सपर्ट्स और हमारे देश में जो सुरक्षा कवच तैयार करने वाले सर्टिन हैं, सर्टिन एक आईटी मिनिस्ट्री का एक बहुत बड़ा विभाग है जो ऐसे किसी भी मालवेयर को हमारे सिस्टम में आने से रोकता है, उसको ब्लॉक करता है, चाहे वो कोई आईपी डोमेन हो, चाहे कोई भी उस, जो भी, जो भी पहचान उनको आती है कि इससे मालवेयर आ रहा है, इससे किसी भी तरह के वायरस आ रहे हैं, तो उसको रोकता है, ब्लॉक करता है और फिर एंटीवायरस चला के उन्हें सफाई भी करता है।
जी। हम्म
तो ये बहुत बड़ी अचीवमेंट है हमारे पास।
जी
हमारा आईटी डिपार्टमेंट भी का, काफ़ी सक्रिय है आनंद इसमें।
बिल्कुल, तो यानी साइबर स्पेस में हमारे साइबर वॉरियर।